है दोस्तों वेलकम बैक. तो आज के इस वीडियो हम डिफरेंट टाइप का न्यूमेरिकल प्रॉब्लम सोल्व करेंगे, जो किससे रिलेटेड होगा, chain surveying से रिलेटेड होगा। तो इसमें हम जिस टाइप का न्यूमेरिकल सोल्व करेंगे उसमें क्या होगा, कोई हमारी लेंथ होगी जिसे हम दो डिफरेंट टाइप की chain से मेजर करेंगे, और जो दोनों डिफरेंट टाइप की chain होगी उसमें भी दोनों डिफरेंट टाइप के एरर्स होंगे, यानी एक chain में शॉर्टनिंग वाला एरर होगा और एक chain में इलोंगेशन वाला एरर होगा। तो इस केस में हम उस लाइन की ट्रू लेंथ हम कैसे मेजर करेंगे, इसका सॉल्यूशन हम कैसे करेंगे, इसे हम इस वीडियो के अंदर पूरा डिटेल में समझेंगे। इसलिए इस वीडियो को पूरा एंड तक देखना, तभी आपको अच्छे से समझ में आएगा। तो सबसे पहले हम क्या करते हैं, इससे रिलेटेड क्वेश्चन पढ़ लेते हैं। A distance 2500 meter was measured by 20 meter chain having actual length 5 centimeter short. Calculate correct distance measure if the same distance is measured by 20 meter chain which is 5 centimeter long, what will be the observed length? तो यहाँ पे सबसे पहले हम क्वेश्चन को समझ लेते हैं। क्वेश्चन क्या बोल रहा है, एक डिस्टेंस है जिसे हमने मेजर किया है और जिसकी मेजर लेंथ आई है वो कितनी आई है, 2500 मीटर, और उसे हमने किससे मेजर किया है, 20 मीटर लेंथ वाली chain से हमने उसे मेजर किया हुआ है, जिसमें जो chain है उसमें क्या आ रहा है, 5 सेंटीमीटर का शॉर्टनिंग आ रही है। अब हमें क्या करना है, उसकी करेक्ट लेंथ हमें मेजर करनी है। साथ ही उसी डिस्टेंस को हमने क्या किया है, 20 मीटर लेंथ वाली chain से भी मेजर किया हुआ है, जिसमें जो एरर है वो कौन सा है, 5 सेंटीमीटर एलोंगेट हो रही है। तो अब हमें पता करना है उसकी जो ट्रू लेंथ है वो कैसे हम फाइंड आउट करेंगे। तो सबसे पहले हम क्या करते हैं, जो हमें क्वेश्चन में ये फर्स्ट लाइन है उसको हम समझते हैं और उसे हम सॉल्व करते हैं। जो हमारी डिस्टेंस है जिसे हमने मेजर किया उसकी जो टोटल लेंथ आ रही है, मेजर लेंथ कितनी आ रही है, 2500 मीटर, और जो हमारी chain है उसकी लेंथ कितनी है, 20 मीटर है, और उसमें क्या आ रहा है, शॉर्टनिंग आ रही है 5 सेंटीमीटर। तो ये क्या हो गया, हमारी फर्स्ट लाइन हमारे फर्स्ट टाइप के न्यूमेरिकल जैसी हो गई, जिसमें जो एरर है वो कौन सा शॉर्टनिंग वाला है। तो सबसे पहले हम इसी को लेकर सॉल्व करते हैं। तो यहाँ पे हमारे पास एल की वैल्यू कितनी है, 20 मीटर, मेजर लेंथ हमारे पास कितनी है, 2500 मीटर। एल वन हमें कैलकुलेट करना है। एल वन के लिए हमें क्या चाहिए रहता है, ई की वैल्यू। तो ई की वैल्यू हमें क्वेश्चन में गिवन है और जो कितनी है 5 सेंटीमीटर, जिसे हम क्या करेंगे मीटर में कन्वर्ट करेंगे, तो उसकी वैल्यू कितनी आएगी 0.05 मीटर, जिससे हमें मिल जाएगा एल वन। तो यहाँ पे आपको ध्यान रखना है वर्डिंग क्या है, शॉर्ट। तो शॉर्ट के लिए एल वन का फार्मूला क्या होता है, एल माइनस ई। तो उसे हम यहाँ पे कैलकुलेट करते हैं, 20 minus zero point zero five is equals to कितना आ रहा है, 19.95 मीटर। ये आ गई हमारे पास एल वन की वैल्यू। जो हमारा फार्मूला था ट्रू लेंथ का, उसमें हम क्या करेंगे, सारी वैल्यू को पुट आउट करेंगे। तो यहाँ पे हमने सारी वैल्यू पुट आउट की, एल वन इजकल्स टू कितना आएगा 19.95 मीटर, देन एल कितना आएगा 20 मीटर इंटू मेजर लेंथ कितनी आएगी 2500 मीटर। तो जो हमारी करेक्ट लेंथ आ रही है वो कितनी आ रही है 2493.75 मीटर। ये आ गई हमारे पास करेक्ट डिस्टेंस उस लाइन की, ये हमारे पास करेक्ट लेंथ आ गई उस लाइन की।
तो जो हमारे पास लेंथ आ रही है करेक्ट वो कितनी आ रही है? 2493.75 मीटर। अगर हमारी chain कितनी है? 0.05 मीटर शॉर्ट है। अब सेम डिस्टेंस हमने किससे मेजर की है? 20 मीटर लेंथ वाली chain से मेजर की है, लेकिन उसमें जो एरर आ रहा है वो कौन सा आ रहा है? एलोंगेशन वाला, और वो एरर कितना है? 5 सेंटीमीटर लॉन्ग है हमारी chain. तो अगर हमारी chain 5 सेंटीमीटर लॉन्ग है तो एल वन हम कैसे कैलकुलेट करेंगे? क्योंकि हमें पता है जो हमारी chain लॉन्ग है 5 सेंटीमीटर, उसे हम क्या करेंगे? सबसे पहले मीटर में कन्वर्ट करेंगे ई की वैल्यू को। तो ई की वैल्यू मीटर में कितनी आएगी? 0.05 मीटर। अब यहाँ पे हमको ध्यान रखना है कि जो हमारी chain है वो क्या लॉन्ग है, तो लॉन्ग के लिए एल वन का फार्मूला क्या होता है? L one is equals to L plus E. L हमारा कितना है? 20, ई कितना है हमारा? 0.05। तो जो हमारा एल वन की वैल्यू आ रही है वो कितनी आ रही है? 20.05 मीटर। ये आ गई हमारे पास एल वन की वैल्यू। लेकिन अब यहाँ पे कंफ्यूज नहीं होना है, आपको ध्यान रखना है कि इसने क्या बोला है, same distance measure by 20 metre chain which is 5 centimetre long, what will be the observe length. यहाँ पे उसने हमें ये नहीं बोला कि आपको करेक्ट लेंथ निकालनी है, यहाँ पे उसने क्या बोला है, जब हम गलत chain से पूरी लाइन की लेंथ को मेजर करेंगे तो जो मेजरमेंट आ रहा है वो क्या आ रहा है, यानी हमें क्या करना है, हमें इनकरेक्ट मेजरमेंट ही बताना है। जैसे ये हमारा एक लाइन है जिसका जो हमने मेजरमेंट किया था उसका जो मेजरमेंट आ रहा था वो कितना आ रहा था, 2500 मीटर ये आ रहा था, लेकिन वो किसकी हेल्प से आ रहा था, जो हमारी chain 5 सेंटीमीटर शॉर्ट थी, लेकिन जो इसकी एक्चुअल लेंथ थी वो कितनी थी, 2493.75 मीटर। अब हम क्या करते हैं, इसी सेम डिस्टेंस को हम दूसरी टाइप की chain से मेजर कर रहे हैं जिसमें जो एरर है वो कितना आ रहा है, 5 सेंटीमीटर एलोंगेशन का एरर आ रहा है। लेकिन अब हमें पता क्या करना है, इसी लाइन की जो हमने लेंथ मेजर की है कौन सी वाली chain से, जो 5 सेंटीमीटर लॉन्ग है उस वाली chain से, तो जो हमने लाइन की लेंथ मेजर की है वो कितनी है। अब यहाँ पे जो क्वेश्चन बोलना चाह रहा है वो क्या बोलना चाह रहा है कि जो इनकरेक्ट मेजरमेंट आएगा उसकी वैल्यू हमें फाइंड आउट करनी है, क्योंकि हमें ट्रू लेंथ तो ऑलरेडी पता ही है। तो अब हम क्या करते हैं, सारी वैल्यू को हम इस फार्मूले के अंदर पुट आउट करेंगे। जो हमारी ट्रू लेंथ है वो कितनी है, 2493.75 मीटर, एल वन हमारा कितना है 20.05 मीटर एंड एल कितना है हमारा 20। मेजर लेंथ हमें कैलकुलेट करनी है। तो जो हमारे पास मेजर लेंथ आ रही है वो कितनी आ रही है, इतनी 2487.53 मीटर। ये लेंथ हमारे पास मिलेगी जब हमारे chain में एरर आएगा 5 सेंटीमीटर एलोंगेशन का। उससे जब हम इस लेंथ को मेजर करेंगे तो वो लेंथ कितनी आएगी, 2487.53 मीटर। तो जो मेजर लेंथ आएगी यानी जो ऑब्जर्व लेंथ आएगी वो कितनी आएगी, 2487.53 metre with the help of chain which is 5 centimetre long. तो ये आएगी उसकी ऑब्जर्व लेंथ। लेकिन जो हमारी लाइन की एक्चुअल यानी ट्रू लेंथ है वो कितनी रहेगी, इतनी ही रहेगी दोनों chain के लिए 2493.75 मीटर। तो ये आपको सिर्फ कंफ्यूज करने के लिए था। आपकी जो करेक्ट लेंथ है वो कितनी रहेगी, 2493.75 मीटर ही रहेगी। लेकिन आपको उसने क्वेश्चन में क्या बोला था, आपकी chain में जो एरर है उससे जो इनकरेक्ट लेंथ आ रही है वो आपको फाइंड आउट करनी है।
तो ये क्वेश्चन आपको समझ में आ गया होगा। तो आज के इस वीडियो में बस इतना ही। नेक्स्ट वीडियो में हम सीखेंगे अगर हमारी कोई chain है उससे हम कोई लाइन की लेंथ को मेजर करते हैं और उस chain में जो स्टार्टिंग में जो एरर था वो और कुछ रहता है, और जब हम एंडिंग एंडिंग में मेजर करते हैं तो उस chain का जो एरर है वो इंक्रीज या डिक्रीज हो जाता है। तो उस केस में हम कैसे करेक्ट लेंथ मेजर करेंगे, उस टाइप का न्यूमेरिकल हम नेक्स्ट वीडियो में सॉल्व करेंगे। तो आज के इस वीडियो में बस इतना ही। आई होप आपको वीडियो समझ में आया। तो अगर वीडियो आपको समझ में आया है और वीडियो आपके लिए हेल्पफुल है तो वीडियो को लाइक करना, साथ ही इस वीडियो को अपने दोस्तों के साथ जरूर शेयर करना, और अगर आपका इस वीडियो से रिलेटेड कोई डाउट हो तो आप उसे कमेंट करके पूछ सकते हो। इसके अलावा अगर आप हमारे चैनल पर नए हो तो चैनल को भी जरूर सब्सक्राइब करना और साथ में बेल का आइकन प्रेस कर देना, जिससे कि आपको आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन मिल सके। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, जब तक आप सभी अपना ध्यान रखना। Thank you so much.